एक बड़ा ही सनसनीखेज खुलासा हुआ है। क्या रूस चाइना के घुसपैठ करने पर न्यूक्लियर हमला कर देता? क्या प्लानिंग कर रहा है रूस ऐसा करने का? और ये बहुत ज़्यादा चर्चा का विषय बन चुका है। तो वहीं दूसरी तरफ अचानक से PM Modi को लेकर यूएसआईएसपीएफ चेयरमैन जॉन चैम्बर्स ने क्या कह दिया है। जियोपॉलिटिक्स में बहुत कुछ चल रहा है, हमेशा की तरह जानने को बहुत कुछ मिलेगा। आइए जानते हैं इन खबरों को विस्तार से। US India strategic partnership forum के अध्यक्ष हैं जॉन चैम्बर्स। इन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की प्रशंसा करते हुए उन्हें दुनिया का सर्वश्रेष्ठ नेता करार दिया है। पूर्व टेक टाइटन चैम्बर्स ने PM Modi उल्लेखनीय छिहत्तर प्रतिशत अप्रूवल रेटिंग को लोगों में उनकी विश्वसनीयता को करार दिया है। चैम्बर्स ने कहा कि जाहिर तौर पर मैं PM Modi का बहुत बड़ा प्रशंसक हूँ। मुझे लगता है कि वो आज दुनिया के सबसे अच्छे नेता हैं। मैं चाहता हूँ कि हमारे पास अमेरिका में भी कोई ऐसा नेता हो। हमें ऐसा कोई राजनीतिक नेता नहीं मिला है जिसने 50 प्रतिशत से अधिक अप्रूवल रेटिंग हासिल की हो। चैम्बर्स ने, जो कि टेक्नोलॉजी उद्योग में अपनी प्रभावशाली भूमिका के लिए जाने जाते हैं, एक निजी चैनल के साथ इंटरव्यू के दौरान टिप्पणी। चैम्बर्स ने एक नेता के ट्रैक रिकॉर्ड, रिश्तों और विश्वास निर्माण क्षमताओं के महत्व पर जोर दिया। उन्होंने लोगों का विश्वास हासिल करने के प्रधानमंत्री की क्षमता का हवाला देते हुए अमेरिका में हर राजनीतिक नेता के साथ संबंध बनाने के लिए PM Modi की सराहना की। चैम्बर्स ने कहा कि यदि आप किसी नेता के बारे में सोचते हैं तो उनके ट्रैक रिकॉर्ड के बारे में है, वे उनके रिश्ते और विश्वास के बारे में है। उन्होंने अमेरिका में हमारे सभी राजनीतिक नेताओं के साथ संबंध बनाए हैं, लोग उन पर भरोसा कर रहे हैं। 2022 में भारत और अमेरिका ने राजनयिक संबंधों के पचहत्तरवें वर्षगांठ मनाई। दोनों राष्ट्र एक दूसरे के साथ व्यापक वैश्विक रणनीतिक साझेदारी का आनंद लेते हैं, जो मानव प्रयास के लगभग सभी क्षेत्रों को कवर करती है, जो साझा लोकतांत्रिक मूल्यों, विभिन्न मुद्दों पर हितों के कारण एक दूसरे के साथ प्रेरित हैं। खैर, यहाँ पर यूएसआईएसपीएफ के चीफ ने बहुत बड़ी बात कह दी है। तो वहीं दूसरी तरफ स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए, रूस प्लानिंग कर रहा है न्यूक्लियर स्ट्राइक का अगर चाइना घुसपैठ करता है तो। एक डॉक्यूमेंट लीक हुई है, एक मिलिट्री फाइल लीक हुई है और फाइनेंशियल टाइम्स ने इसको लेकर कई बड़े खुलासे कर दिए हैं। कहा जा रहा है कि ये जो फाइल्स हैं ये 10 साल पुराने फाइल्स हैं, 2008 से लेकर 2014 के बीच में है और यहाँ पर रूस ने अपनी मिलिट्री को पूरी तरीके से तैयार किया है। कहा जा रहा है कि 29 रशियन मिलिट्री के सीक्रेट फाइल्स हैं जिसमें कहा गया है कि अगर चाइना हमला करता है तो क्या करना है। पहली बात तो ये, इस डॉक्यूमेंट से एक बड़ा खुलासा होता है कि रूस का चाइना के ऊपर भरोसा नहीं है, ये कहना है इस आर्टिकल का। आपको बता दें, फाइनेंशियल टाइम्स का ये कहना है कि रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन ने चाइना के साथ रिश्ते अच्छे करने शुरू किए हैं, लेकिन जो रूस का ट्रेनिंग मटेरियल है वो बता रहा है कि वो चाइना के ऊपर विश्वास नहीं करता है। और रूस ने अपनी सेना को ट्रेनिंग दी है कि ज़रूरत पड़े तो किन किन जगहों पर आपको न्यूक्लियर फर्स्ट स्ट्राइक का इस्तेमाल कर लेना है, यानी पहले हमला कर लेना है। कहा जाता है कि इस ट्रेनिंग में इन्होंने एक हाइपोथेटिकल अटैक की भी कल्पना की और उस कल्पना के बाद कैसे कैसे हमला करना है वो सारी चीज़ें उन्होंने तय। दूसरा, इस डॉक्यूमेंट से ये पता चल गया कि इनके पास न्यूक्लियर स्ट्राइक करने के लिए कुछ क्षमताएं हैं जो सीमित हैं। तो वहीं इन्होंने तीसरे में ये भी डिफाइन किया है कि किधर किधर से न्यूक्लियर स्ट्राइक किया जा सकता है, क्या सबमरीन के द्वारा किया जा सकता है या फिर लैंड के द्वारा किया जा सकता है। इन्होंने कहा कि इस डॉक्यूमेंट में कहा जा रहा है कि 20% तक चांस है कि पानी के द्वारा ही हो हमला। चौथा, यहाँ पर न्यूक्लियर हथियारों का कम इस्तेमाल हो युद्ध में। इन चारों चीज़ों का खुलासा इस डॉक्यूमेंट में हुआ है। अब आपके मन में ख्याल आएगा कि ऐसा कैसे हो सकता है, ये पूरा डॉक्यूमेंट मुझे झूठा लग रहा है क्योंकि इससे इतनी अच्छी दोस्ती है चाइना और रूस के अंदर, क्या ऐसा कुछ हो सकता है। स्क्रीन पर एक आर्टिकल देखिए, आपके कई सारे दाएं दूर होती जाएंगी। यहाँ पर चाइना के उप विदेश मंत्री हैं वेई सन वेईडोंग, जो पहले भारत में राजदूत। इनका क्या कहना है कि एशिया पैसिफिक में चाइना और रूस को साथ मिलकर काम करना होगा, अपनी मजबूत मजबूती को अच्छी तरीके से कोऑर्डिनेट करना होगा, रणनीतिक साझेदारी बनानी होगी। मतलब एशिया पैसिफिक में इन्हें किसके खिलाफ ये रणनीति बनानी है? कहीं ना कहीं चाइना भारत के खिलाफ भी इसी तरीके की उम्मीद कर रहा है। पर आपको बता दें, रूस और चाइना के बीच नो लिमिट दोस्ती नहीं हो सकती है, क्योंकि इन दोनों के बीच में बाउंड्री डिस्प्यूट है।
स्क्रीन पर एक मैप देख रहे हैं आप और ये इलाका है व्लादिवोस्तोक का इलाका। व्लादिवोस्तोक के इलाके को रूस अपना मानता है, जबकि ये रूस के कंट्रोल में भी है। पर चाइना ने क्या किया था हाल फिलहाल में, यहाँ पर एक स्क्रीन पर आर्टिकल देख सकते हैं। चाइना ने नया मैप जारी किया था और इस मैप में रूस के व्लादिवोस्तोक इलाके को भी अपना दिखाया था, जिसके बाद रूस ने भी रिजेक्ट कर दिया था और कहा था कि ये जो मैप बनाया जा रहा है ये मैप गलत है। भारत के भी कई इलाकों को अपने में दिखलाया गया था। यूरेशियन टाइम्स की इस खबर को देख सकते हैं। चाइना के नए मैप में रशियन टेरिटरी दिखाए गए। कहा गया कि क्या ये एक मिस्टेक था या जानबूझकर किया गया है, तो सारे मानते हैं कि ये जानबूझकर ही किया गया है। वैसे एक और घटना हुई थी, पॉलिटिको की इस खबर को देख सकते हैं, जिसमें चाइनीज एम्बेसी गुस्साया था और नाराज हुआ था मॉस्को के ऊपर और कहा था कि ऐसा दोबारा नहीं होना चाहिए। दरअसल रशियन बॉर्डर को पार करके कुछ चाइनीज ब्लॉगर चले गए थे रूस में और यहाँ पर रूस ने उन्हें डिटेंड कर लिया था। डिटेंड करके उन्हें वापस लौटा दिया गया था, जिसकी वजह से यहाँ पर रूस को क्लास लगाई थी चाइना ने। अब ये जो देख रहे हैं आप तस्वीर, ये तस्वीर है व्लादिवोस्तोक शहर की, सबसे खूबसूरत शहर, और ये वो शहर है जहां बहुत बड़े बंदरगाह हैं। स्क्रीन पर आप देख सकते हैं बहुत सारे पोर्ट हैं और ये सालों भर खुला रहता है, जिसकी वजह से यहाँ से व्यापार करना ज़्यादा आसान होता है। व्लादिवोस्तोक को लेकर हमेशा से रूस बहुत एग्रेसिव रहता है, रूस इसे छोड़ना नहीं चाहता है। आपको याद होगा व्लादिवोस्तोक को लेकर कहीं ना कहीं भारत से मदद भी चाहता है रूस, और इसी क्रम में व्लादिवोस्तोक प्रोजेक्ट को जल्दी से जल्दी आगे बढ़ाना चाह रहा है। भारत और रूस के बीच में एक साझेदारी भी बन रही है, मीटिंग भी हो रही है कि किस तरीके से इस पोर्ट को एक्टिव किया जाए और इस पर काम शुरू हो। जल्द से जल्द रूस ऐसा करना चाहता है। खैर, अब इस डॉक्यूमेंट के खुलासे के बाद कितनी सच्चाई है ये तो नहीं पता, हो सकता है ये किसी वेस्टर्न प्रोपेगेंडा का हिस्सा हो सकता है। पर आपको बता दूं, बॉर्डर डिस्प्यूट तो जरूर है चाइना और रूस के बीच में, और इस वक्त कहीं ना कहीं चाइना रूस का साथ सिर्फ अपने फायदे के लिए चाहता है। वैसे आपको क्या लगता है इन सब मामले में, आपकी क्या राय है, कमेंट कर जरूर बताएं। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो में नई खबर के साथ।